need and importance of physical education यह क्या होता है इसमें overall development of child यहनि की बच्चे का सर्वागीन विकास में क्या आता है mental, physical, social, health आती है development आता है ठीक है second point हमारा nature development इसमें क्या होता है गर्वा हवस्ता से ब्रद्ध हवस्ता तक की जो प्रक्रिया है वो हमारी होती है natural development हमारा गर्वावस्ता से ब्रद्ध अब्रएस तक होता है तर्पवर्वावस्ता ठीक होता है तो चाली है कहसे का क्या शाओ इसवास्त कैसे है मारा निर्योग है कोई भी आराम आज्वावस्ता पर्फ़ार्म कर सकते हैं तो हमा shifts होता है ठीक है four point है हमारा character development जिसमें character कैसे डबलप होगा हमारा हम अम सैल्फ डिसिप्लीन होंगे दूसरों को भी discipline सिखाएंगे नहीं करेंगे और वाइलन नहीं होंगे और responsible to your team जिस समूं मिले हम काम कर रहें उसके लिए हम responsible से हमारे यह सारी मिलके हेत को दूर रखेंगे यह साथ चीज़ें मिलके हमारा अ करेक्टर डवलप करते हैं थीकि कि वो किस करेक्टर का है तो ऐसे हमारा करेक्टर डवलप होता है फिर पॉइंट है हमारा development to self-confidence हमारा self-confidence कैसे आता है जब हम किसी situation को handle करते हैं वो भी positive manner में during competition या फिर में किसी situation में कठीन परिस्थी में फस गया है तो उससे हम कैसे निकलेंगे उसको उसको बोलते हैं self confidence ठीक है इस तरह से develop होता है six point है हमारा development of leadership quality leadership quality क्या होती है कि हम loyal रहें और self confident रहें एक अच्छा leader वहीं होता है जो determination के साथ अपने team के लिए वाग करें honest रहें ब्लकुल और सबसे बड़ी उसकी quality होती है कि सबको साथ में लेके चलना किसी की भी बात ignore नहीं करना अगर किसी की problem है तो उसको भी साथ में लेके चलना सबको साथ लेके चलना ही leadership की best quality है ठीक है तो इससे बोलते है development of leadership quality seven point आता है development of positive attitude positive attitude क्या होता है accept defeat and victories जो हमारी victory है यानि हम जीत गया है और या हार गये तो उस चीज़ को accept करना वह बनाता है हमारा positive attitude को और rules को मारना situation को handle करना situation में कैसे आपको react करना है यह सब बनाता है हमारा positive attitude ठीक है तो eight point पे आते हैं eight point में development of national international integration and brotherhood तो इसमें क्या है भायचारे की भावना को बढ़ाना कैसे बढ़ेगी जैसे कि कभी कोई team लेके जाते हैं खेलते हैं बाहर जाके किसी दूसरे player से interact करते हैं तो हमाई भायचारी की भावना को बढ़ाना धार्मी भावना को बढ़ाना और इसमें क्या होती unity development होता है लोग बहुत ही किसी धर्म जाती के अलग-अलग तरह की भाशा के लोग आते हैं पर हमें उन सार नाइन पॉइंट आता है गेन हेल्थ रिटेन नॉलेज में क्या है कि हम जिसी बच्चे या स्टुडेंट पर काम कर रहे हैं उसको हेल्थ रिटेन नॉलेज देना कि इस पर्टिकुलर गेम के लिए आपको कितनी इनरजी की जरुवत है आप को कौन-कोंसी डाइट को फॉल करके भायचारा बनाके सायोग करके सम्मान करके रास्टि भक्ती यानी पैरीचे आटिस्म बनाके रखना ठीक है एक इससे हम एक आइडियल सीटीजन बंते हैं और मैनरत रखना यह सारी चीज़े मिलके हमारा शोशल डबलप्मेंट करती है 11 पॉइंट है हमारा यूज और फ्री टाइम में हम क्या करते हैं जो हम थक जाते हैं किसी भी चीज से बोर हो जाते हैं या बहुत बिजी लाइफ से हमें कुछ थोड़ा रिलेक्स करना है तो हम किस तरह से अपने फ्री टाइम को कैसी यूज करेंगे रिक्रियेशन एक्टिविटीज करके जैसे कि हमने फिशिंग कर ली या अपने मन पसंद कोई गेम खिले जिसमें हमको जाधा मजाता है ठीक है और हम फिशिंग कर सकते हैं और हल्दी लाइफ स्टाइल जी सकते हैं तो यह हो गया हमारा करेंगे वार्ट कल्चर कर डबिलफ्मेंट Suzanne का इसनों का अलग अलग गेम होता है उसकी आद Мих identified to तो जो कि इंटन्यूस कराती हैं को जब भी हम कोई खेल केज़ते हैं तो जैसे का ओलंपिक है ओलंपिक में क्या है उनकी रितृर्योस क्या है की एक लब को जलाने की परंपरा है जो कि उसकी जो आज़ा जो आग है वह लाइट उलंपिया से ली जाती है ble UP की एक रिती रिवाज होते हैं जो की development of culture को दिखाते हैं ठीक है थार्टीन है अब अब शोशल structure social structure हमारा कैसे बनता है लोग तांतिक मूल पर अधादी जो चीज़े होती है यह गेम होते हैं उस पर हमारा social structure बनता है जिसका ज्यान जो है कैसे हम बाटेंगे physical activity भाग लेकि हम दिखाएंगे social structure को ठीक है अब आता है 14 point employment based curriculum employment कैसे मिलेगा किस किस चीज़ों मिलेगा जैसे कि sports institution में employment मिल सकते हैं institution में जाके हम सिक्षा दे सकते हैं ठीक है contraction of sports equipment बनते हैं उनमें भी employment है ठीक है पत्रकारता में है और हमें एक प्रिसिक्षक बन सकते हैं यह सारे हमारे employment के curriculum है ठीक है mental development क्या होता है ability to take right decision हम जल्दी से और सही decision लें यही हमारी mental development होता है